नमस्कारम, मैं Dr. Rekha Verma, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। मेरा विषय है बीए प्रथम वर्ष में Hindi साहित्य में और प्रथम प्रश्न पत्र। आज हम बात करते हैं सूर सारावली की प्रामाणिकता की। वार्ता साहित्य के अनुसार सूरदास ने अपने जीवन काल में सहस्रावधि पद बनाए। सूरदास ने सवा लाख पद बनाए, यह ठीक भी प्रतीत होता है, क्योंकि एक लाख पद तो श्री वल्लभाचार्य के शिष्य होने के उपरांत और सारावली के समाप्त होने तक बनाए तथा इसके आगे पीछे के तो अलग ही रहे होंगे। प्रसिद्ध इतिहासकार शिव सिंह सेंगर ने सूरदास की साठ हजार पद देखे, किंतु समग्र ग्रंथ नहीं देखा। सूरदास ने अपनी सूर सारा सागर सारावली में लिखा है, तादिन ते हरि लीला गाई एक लक्ष पदवन, ताकि सार सूर सारावली गावत अति आनंद। रिपोर्टों और खोजों के अनुसार Hindi साहित्य के इतिहास ग्रंथों में सूरदास की 25 से भी अधिक रचनाओं का उल्लेख मिलता है, किंतु सूर निर्णय ग्रंथ के लेखक ने उनकी सात रचनाएं प्रामाणिक मानी हैं। एक सूर सारावली, दूसरी साहित्य लहरी, तीसरी सूर सागर, चौथी सूर साकी, पांचवी सूर पच्चीसी और छठी सेवाफल और सातवीं सूरदास के विनय आदि स्फुट पद। डॉक्टर दीनदयाल गुप्त तथा आधुनिक आलोचकों ने सूर की केवल इन तीन रचनाओं को प्रामाणिक माना है। एक सूरसागर, दो सूर सारावली और तीन साहित्य लहरी। सूर सारावली सूरदास जी की बहुचर्चित रचना है। विद्वानों में इसकी प्रामाणिकता के संबंध में मतभेद हैं। सूर सारावली की प्रामाणिकता के संबंध में विद्वानों में प्राय तीन मत प्रचलित हैं। एक, सूर सारावली सूरदास कृत एक प्रामाणिक रचना है, किंतु यह सूरसागर का एक अंश मात्र या संक्षेप या सार है। दो, सूर सारावली प्रामाणिक रचना है और यह सूरदास की स्वतंत्र रचना है, सूरसागर का अंश मात्र या संक्षेप नहीं। तीसरा, सूर सारावली एक अप्रामाणिक रचना है। यह सूरसागर का अंश या संक्षेप न होकर सूरदास के अतिरिक्त किसी अन्य कृष्ण भक्त की रचना है। डॉक्टर ब्रजेश्वर वर्मा ने सूर सारावली को अप्रामाणिक माना है। उन्होंने लिखा है, यह निसंकोच कहा जा सकता है कि कथावस्तु, भाव, भाषा, शैली और रचना के दृष्टिकोण के विचार से सूर सारावली सूरदास की प्रामाणिक रचना नहीं जान पड़ती।
डॉक्टर वर्मा ने अपने अभिमत के समर्थन में सूरसागर और सारावली के बीच 27 अंतर दिखाए हैं। डॉक्टर प्रेम नारायण टंडन ने भी अनेक उद्धरणों से सारावली और सूरसागर के भावपक्ष और कला पक्ष की तुलना करके सारावली को अप्रामाणिक सिद्ध किया है। डॉक्टर ब्रजेश्वर वर्मा ने सारावली को एक स्वतंत्र रचना माना है, जिसकी कथावस्तु में सूरसागर की कथावस्तु से घनिष्ठ साम होते हुए भी उसे निश्चित सूरसागर का संक्षेप नहीं कह सकते। डॉक्टर प्रेम नारायण टंडन ने सूर सारावली की प्रामाणिकता सिद्ध करने के लिए एक स्वतंत्र ग्रंथ का निर्माण किया। उन्होंने सूर सारावली को प्रामाणिक रचना मानने वालों के मत भी उद्धृत किए हैं। उन्होंने सूरदास की सारावली की प्रामाणिकता विवेचन करते हुए उसे प्रामाणिक मानने वाले सूर निर्णय के लेखक के मत की चर्चा इस प्रकार की है। केवल सूर निर्णय के निर्णयकारों के सारावली की प्रामाणिकता पर विचार, विस्तार से विचार किया है और ये निष्कर्ष निकाले हैं। कथावस्तु, भाव, भाषा शैली और रचना के दृष्टिकोण के विचार से यह सारावली निसंदेह सूरदास की प्रामाणिक रचना है। इसमें प्राप्त आत्मकथन और कवि छापों से भी इसकी पुष्टि होती है। सारावली की रचना विक्रम संवत सोलह से दो में हुई है। सारावली का आधार पुरुषोत्तम सहस्त्र नाम है। सारावली का दृष्टिकोण सैद्धांतिक रहा है। विक्रम संवत सोलह से दो पर्यंत सूरदास ने श्रीमद् भागवत के द्वादश स्कंद के अतिरिक्त वल्लभ संप्रदाय की नित्य और वर्षोत्सव की सेवा के जिन पदों को गाया था, उन्हीं को यह सूची पत्र अथवा सिद्धांतात्मक सार है। षष्ठी रचना के लिए उसकी प्रारंभिक विशिष्ट प्रस्तावना और होरी खेल की कल्पना इस सिद्धांतात्मक दृष्टि की पुष्टि करती है। द्वादश स्कंधात्मक भागवत के सार रूप में इसमें प्रधानतः चौबीस अवतारों का वर्णन और नित्य एवं उत्सव की सेवाओं के पदों के सार रूप से शरद संवत्सर लीला की भावनाओं का वर्णन है। इस प्रकार सारावली में कथावस्तु को दो भागों में पृथक पृथक बांटना भी ताको सार सूर सारावली बाले कथन की पुष्टि करता है। इस प्रकार सूर सारावली सूरदास की एक स्वतंत्र सैद्धांतिक रचना है। डॉक्टर गोवर्धन नाथ शुक्ल ने सूर सारावली के लेखन का रहस्य निरूपण करते हुए लिखा है कि <coughs> जिस प्रकार अठारह हजार श्लोक वाले श्रीमद् भागवत महापुराण को सुविधा की दृष्टि से आचार्य ने पुरुषोत्तम सहस्रनाम के दो सौ छप्पन श्लोकों में बांट दिया, उसी प्रकार सहस्राब्दी पद वाले अपने सागर को भी सूर ने सारावली के ग्यारह सौ सात युग्मों में संक्षिप्त कर दिया है। सारावली में कुल मिलाकर ग्यारह सौ सात युग्म हैं। अंतिम बारह पंक्तियाँ बड़े महत्व की हैं। इन पंक्तियों से सूर के दीक्षाकाल, कविकर्म, लीलागान, तत्वगान, फलश्रुति का स्पष्ट संकेत मिलता है। ये पंक्तियाँ इस प्रकार हैं। कर्म जोग पुनि ज्ञान उपासन सभी ब्रह्म भरमायो, श्री बल्लभ गुरु तत्व सुनायो, लीला भेद बतायो। तादिन ते हरि लीला गाई, एक लक्ष्य पद बंद, ताको सार सूर सारावली गावत अति आनंद। तब बोले जगदीश जगत गुरु, सुनो सूर मम गाथ, तब कृत मम जस जो गावेगो, सदा रहे मम साथ। धरिजिए नेम सूर सारावली, उत्तर दक्षिण काल, मन वंचित फल सब ही पावे, गाय मिटे जन्म संजाल। सीखे सुने पढ़े मन राखे, लिखे परम चित लाए, ताक संग रहत सोने से दिन, आनंद जन्म बिहाए। सरत समंतर लीला गावे, जुगल चरण चित लावे, गर्भवास बंदी खाने में सूर बहुर नहीं आवे। अनेक रहस्यों का संकेत देते हैं ये पंक्तियाँ, जैसे कर्मकांड, ज्ञानोपासना आदि साधन प्रेम प्रधान भक्ति योग के बिना ब्रह्म मात्र है। मेरे गुरु आचार्य बल्लभ ने मुझे तत्व श्रवण करा दिया है। उन्होंने मुझे लीला का रहस्य समझा दिया है। जिस दिन से उनका मुझे साक्षात्कार हुआ है, उसी दिन से मैंने हरि लीला का गान किया है और उस हरि लीला को मैंने एक लक्ष्य पौधों में बांधा है। उसी हरि लीला का सार रूप यह सारावली है। यह सारावली सरस सम्मंतर लीला है। इस सारावली को भगवत प्रसाद प्राप्त है। स्वयं भगवान एवं गुरुदेव ने अपने श्रीमुख से इसकी फलश्रुति का वर्णन किया है। अंत में श्री कृष्ण के मुख से भी कहलाते हैं, सूर सुनो, तुम्हारे द्वारा वर्णित मेरे इस यश का जो गान करेगा वह सदैव मेरे साथ रहेगा। वह जन्म मनन के बंधन से छूट जाएगा और मन वांछित फल पावेगा। इस संवत्सर लीला के गान से और भगवत चरणारविंद के ध्यान से मनुष्य गर्भवास के कारागृह से मुक्त हो जाएगा।
श्रवण और लीला रहस्य दो बातें अलग अलग कही हैं और दोनों ही बातें आचार्य से प्राप्त हुई हैं। डॉक्टर शुक्ल ने तत्व श्रवण का तात्पर्य आश्रय तत्व अर्थात एकमात्र श्री हरि से माना है। नाम श्रवण के संबंध में शुक्ल जी ने संप्रदाय की मान्यता स्पष्ट करते हुए लिखा है कि <coughs> नाम श्रवण से जीव आत्मगत पांच प्रकार के सहज जन्मजात दोषों से मुक्त होकर शरण में जाने और आत्मनिवेदन की सामर्थ्य पाने का अधिकारी होता है। दोषों से परिपूर्ण जीव एकदम भागवत सानिध्य अथवा आत्मनिवेदन का अधिकारी नहीं होता। अतः पहले उसे नाम श्रवण कराकर आत्मनिवेदन की भूमि पर लाया जाता है। तब उसमें भगवत साक्षात्कार की पात्रता आती है, तभी वह लीला रहस्य को जाने का, जानने का अधिकारी बनता है। डॉक्टर दीनदयाल गुप्त के शब्दों में सारावली सूरसागर की एक भूमिका ही है। इसी मत का विशद विवेचन करते हुए डॉक्टर मनमोहन गौतम ने लिखा है कि सूरसागर में लीला का दृष्टिकोण इतना प्रधान था कि उसमें सैद्धांतिक विवेचन का अवसर न था। सूरदास जी का भक्त हृदय इस दृष्टिकोण को स्पष्ट करने को व्यग्र हो उठा। उन्होंने सारावली की स्वतंत्र रचना कर डाली। स्वतंत्र इसलिए कि यह ग्रंथ सिद्धांत ग्रंथ है। सूरसागर की अपेक्षा इसकी रचना में कवि ने श्रीमद् भागवत और पुरुषोत्तम सहस्त्रनाम का आधार अधिक लिया है। यद्यपि सिद्धांत की दृष्टि से तो सूरसागर का भी मूल भागवत ही है, इसलिए तत्व रूप में यह ग्रंथ सूरसागर का पूरक है। इसलिए सूरसागर के संपादन के पश्चात सूरदास जी ने सूर सारावली को सूरसागर के आरंभ में ही स्थान दिया है। डॉक्टर चंद्रभान रावत ने सूर सारावली में सूर की एक शैलीगत प्रवृत्ति का सैद्धांतिक विकास माना है। जहाँ सूरसागर के लंबे पदों में आए भावसूत्रों का प्रसार कीर्तन के गेय मुक्तों में किया गया है, उसी प्रकार सारावली में सैद्धांतिक विस्तृति की ओर कवि का ध्यान रहा है। जहाँ कीर्तन पदों में भावों की ज्ञात अज्ञात छवियों की खोज और उनकी निवृत्ति सूरसागर के कवि की अभीष्ट है, वहाँ सांप्रदायिक सिद्धांतों का स्पष्ट कथन सूर सारावली के कवि का अभिप्रेत है। इस प्रकार सारावली में कवि की एक शैलीगत प्रवृत्ति को ही सैद्धांतिक विकास माना जाना चाहिए।
सारावली का मनोवैज्ञानिक विश्लेषण करने पर ज्ञात होता है कि इसमें सूर के व्यक्तित्व का बौद्धिक पक्ष ही विशेष सजग है। वल्लभाचार्य जी ने सूर के व्यक्तित्व का बौद्धिक परिष्कार भी किया था और भावात्मक उन्नयन भी। बौद्धिक दृष्टि से सूर को संप्रदाय के सिद्धांत और सेवा विधियों का यथार्थ ज्ञान कराया गया। वल्लभाचार्य जी के पश्चात यही एक ऐसा व्यक्ति था जिसने आचार्य जी के श्रीमुख से संप्रदाय के रहस्यों को सुना था और सभी का मर्म स्पर्श किया था। आचार्य जी के व्यवहारिक जीवन को जितने समीप से सूरदास जी ने देखा था, उतने समीप से संभवतः किसी ने नहीं देखा था। संप्रदाय के सिद्धांतों की उलझनों को सूर बिना लिखित प्रमाण और ज्ञान के अत्यंत सरलता से सुलझा देते थे। इस दृष्टि से उन्होंने एक रचना ऐसी करना चाहा, उचित समझा जो संप्रदाय के तत्वों का निरूपण कर सके। स्पष्टतः इसके दो विभाग प्रतीत हुए, विशुद्ध सैद्धांतिक और वर्षोत्सव की व्यवहारिक सेवा विधियों से संबंधित। सूरसारावली के प्रारंभ के पद के संबंध में डॉक्टर मुंशी राम शर्मा ने लिखा है कि यह पद वही है जो सूरसागर के प्रथम स्कंद के प्रारंभ में पाया जाता है। शब्दों में थोड़ा सा परिवर्तन है। सूरसागर में पद की टेक है चरण कमल बंदो हरि राई, और सारावली की पद की टेक है बंदो श्री हरिपद सुखदाई। अंतिम पंक्ति में भी शब्दों का थोड़ा सा परिवर्तन है। यह पद सारावली का प्रथम पद नहीं है। सारावली की छंदों की संख्या अविगत आदि अनंत अनुपम अलख पुरुष अविनाशी पूर्ण ब्रह्म प्रकट पुरुषोत्तम नित निज लोक विलासी इस छंद से प्रारंभ होती है। मालूम होता है कि सूर ने या अन्य किसी प्रतिलिपिकार ने यह पद मंगलाचरण के रूप में सूरसागर से निकालकर यहाँ रख दिया है। इस प्रकार से डॉक्टर गोविंद गोवर्धन नाथ शुक्ल ने सूर सारावली को सूरदास की प्रामाणिक रचना सिद्ध किया है। उन्होंने लिखा है कि सूर ने अपने सागर की जन्म कथा का रहस्य स्पष्ट करते हुए सारावली के जन्म की ओर भी संकेत कर दिया है। ताको सार सूर सारावली गावत यति आनंद। सारावली और कुछ नहीं, केवल एक लक्ष्य पद बंद वाली हरि लीला का सार ही है।
सार लिखने की यह परंपरा परंपरा वांग्मय की अपनी प्राचीन परंपरा है। उदाहरण के लिए भगवान ने संपूर्ण भागवत ब्रह्मा जी को चार ही श्लोकों में सुनाई। श्री सुखदेव जी के द्वारा भी द्वादश स्कंदकात्मक श्रीमद् भागवत की संपूर्ण चर्चा कर दिए जाने पर और उसकी फलश्रुति अज्ञानतम का निरसन और भगवत पद की प्राप्ति कह दिए जाने पर पुनः संपूर्ण भागवत की अनुक्रमणिका प्रस्तुत की गई है। संक्षेप कहने की यह प्रवृत्ति भारतीय आचार्यों, कवियों और भक्तों में निरंतर पाई जाती है। श्रीमद् भागवत प्रसंगों का संक्षिप्तीकरण न केवल आचार्य वल्लभ ने ही किया है, वरन उनसे पूर्व और पश्चात भी हुआ है। सूर सारावली भी सूरसागर का सार है, यह स्पष्ट है। धन्यवाद।